नमस्ते, khulumkha everyone. मैं आप सबसे ये साल ख़त्म होने वाला है 2022, और मैं इस, अ, अ, इस अवसर में आप लोग से मैं मिलने आया हूँ, मैं आपसे बात करने आया हूँ, और मैं चाहता था कि, अ, अगर आपका कोई सवाल हो, if you have any questions, अ, अगर, अ, आपको मुझसे कुछ बात करना हो, तो मैं, अ, इस साल के अंत में आपसे अगर, अ, इंटरेक्शन करके कुछ बोल सकूँ तो, अ, बहुत अच्छा रहेगा। मुझे भी बहुत चीज़ आपसे बात करना है। अ, मैं जानता हूँ कि बहुत तरीके, बहुत जगह में, अ, कहीं-कहीं में हम, हमारा ये साल अच्छा भी रहा है और कहीं-कहीं में बहुत ख़राब भी रहा है ये साल। पर्सनली बहुत लोग जिनको मैं पहचानता था मेरे परिवार से, अ, उनका देहांत हुआ कोविड के लिए। अ, बहुत लोगों को हमने हेल्प भी किया और, अ, अ, बहुत लोग जो त्रिपुरा से बाहर थे उनको हेल्प किया, जो त्रिपुरा के अंदर थे उनको हेल्प, हेल्प किया। कभी नहीं देखा कौन बंगाली था, कौन मुस्लिम था, कौन हिंदू था, कौन क्रिश्चियन था। कोरोना एक ऐसा, अ, महामारी है जो किसी का जात धर्म देखकर किसी को अटैक नहीं करता है, हमारे इकोनॉमी को अटैक करता है, हमारे परिवार और व्यवस्था को अटैक करता है। और उस समय जो, अ, मैंने किया, हमारे तिपरा मोथा ने किया, उसके लिए I am very proud of my Tipra Motha and I am very proud of the selflessness in the way we worked and we helped the youngsters. मैं, अ, ये साल अंत हो रहा है और, अ, I wanted you all, अगर आपके पास, अ, कुछ क्वेश्चंस थे तो मैं उसमें भी जवाब दूं। अ, बहुत लोगों ने मुझे सवाल भी भेजा है और, अ, मैं उसका आंसर देना चाहता हूँ। अ, शुरुआत करते हैं, अ, लेकिन मैं एक बात सबको कहना चाह रहा हूँ कि, अ, ये साल ख़त्म हो रहा है। Let us look at 2022 with positivity. जो नेगेटिविटी था वो ये साल ख़त्म होने के बाद हमें अंदर से निकालना चाहिए। Thansa प्यार से बढ़ता है, thansa सिर्फ बोलने से नहीं बढ़ता है। Thansa जब आप किसी और को गाली नहीं देते हो तब आगे बढ़ता है। Thansa जब अपने अंदर क्रोध नहीं रखते हो तब आगे बढ़ता है। Thansa तभी आगे बढ़ता है जब आपके दिल, दिल में प्यार होता है और किसी को माफ़ी करने के लिए एक क्षमता भी होता है। Thansa आप सिर्फ बोलने से नहीं होगा। Thansa का मतलब है सबसे प्यार करो। और अगर आपको सबसे प्यार करना है और आपको thansa चाहिए तो मैं आप सबको अनुरोध करता हूं कि अपने दिल के अंदर जो क्रोध है, अपने दिल के अंदर जो नाराज़गी है, अपने दिल के अंदर जो नफ़रत है, उसको आप हटाने की कोशिश कीजिए। आने वाले साल में पॉजिटिवली किसी को हेल्प कीजिए, किसी के सक्सेस से मत जलिए, किसी के दुख दर्द में शामिल होइए और उनको हेल्प कीजिए। वो जो आपके अंदर फीलिंग आएगा, वो कई बार पैसे से ज़्यादा मिलेगा आपको। उससे जो नेचुरल, जो जेन्युइन प्यार मिलता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अ, बहुत लोगों ने क्वेश्चंस मुझे भेजा है, मैंने कहा था कि क्वेश्चंस भेजने के लिए, तो अ, मैं शुरुआत करता हूँ। अ, पहला क्वेश्चन है, किनका आया है फर्स्ट क्वेश्चन? हाँ, देखिए, I am a Tipra Motha activist, Sadhan Chakma from Raisabari. Sir, we go to people and spread the word about you. Our king says Thansa. So now, this is the case then Mog, Darlong, Molsom, etc. Yes, you are all part of the Thansa. All 19 tribes are a part of the Thansa. So are the Darlongs. So are the uh, people from the Halam community. So are the Molsoms. Uh, so are all the non-Kokborok speaking tribes are also a part of our Thansa. It's a positive. Uh, we are all Bukung Bara. We are all Bukung Bara. Don't forget that. And when we are all Bukung Bara, then we may think that we are different from each other, but the outside world looks at us as Bukung Bara. Don't forget that. That's why बहुत बार we become united outside uh, our states. अगर आप दिल्ली जाओगे, बैंगलोर जाओगे, आप हैदराबाद जाओगे, तो कोई नहीं बोलता है कि मैं त्रिपुरा से हूँ, मैं जमातिया हूँ, मैं देवबर्मा हूँ, मैं चाकमा हूँ, मैं मोग हूँ, मैं नागा हूँ। कोई ये बात नहीं बोलता है। सब यही बात बोलते हैं कि we are all North Easterners, क्योंकि वहाँ में हमें आइडेंटिफाई किया जाता है एज नॉर्थ ईस्टर्नर्स। तो ये आपको यही स्पिरिट त्रिपुरा के अंदर भी रखना है। हमको पहले थानसा के लिए सबको एक होना चाहिए और all 19 tribe should be one. एक सवाल आया है पिंकू देव से। Sir, I want to know about your view on domicile criteria for government jobs.
Tripura and almost all Northeasterners have made it mandatory for getting jobs, jobs in their respective states. देखिए, हर स्टेट में एक रिजर्वेशन कोटा होना चाहिए, क्योंकि अगर बाहर के ही लोग आकर हमारे स्टेट में नौकरी लेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब में आपका एक सेंट्रल रिजर्वेशन कोटा रहता है, लेकिन हर स्टेट का एक अधिकार होता है कि वहाँ के लोगों को वो एक रिजर्वेशन बनाकर रखे। तो अगर त्रिपुरा में लोग पहले से रेडी हैं उस एरिया में काम करने के लिए, तो बाहर से किसी को लेकर आकर हमें काम करने से ये हमारा नुकसान होता है। अब बिहार, यूपी, मध्य प्रदेश, पंजाब, सबके वहाँ में पहले से बहुत अवसर मिल रहा है, हमारे लोगों को यहाँ में मौका कम मिलता है। इसके लिए मुझे लगता है कि जो state government jobs है, जो एडीसी का जॉब है, उसमें सबसे पहले प्रेफरेंस वहाँ के लोकल्स को मिलना चाहिए। जो अ, अ, ऐसा फील्ड हो जहाँ में हमें क्वालिटी वर्कर्स चाहिए, जैसे कि आप देखिए doctors, if you need quality doctors and we do not have the requirement, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए बाहर से आदमी को लेकर लेकर आए हम, क्योंकि टेक्निकल एरियाज में जहाँ में हमारा वो है वहाँ से हमको आदमी को लेके आना ही पड़ेगा। Bubagra, this is a question from Deep Digant Shaha. Bubagra, please do whatever you do, but please don't hands with join hands with BJP, a humble request. Uh, Digant Shaha, I am not in hands with BJP. BJP is in hands with IPFT. I don't have any alliance with BJP. In fact, in the ADC election, we fought against the BJP and we did a very good job. Even in the uh, upcoming uh, uh, village council election, we will be fighting on our own. We do not want to do any alliance with any political party which does not agree with our ideology and which also tries to bring in religion to divide the society. I am very clear on that. Digant, you should understand that. Kaushik Singha has asked me, I want to know about your health condition and nothing else. Uh, Kaushik, uh, better in trying to improve health is wealth. मैं भी सोच रहा हूँ कि 2022 में अगर हमें uh, आगे बढ़ना है तो मुझे फिजिकली फिट रहना चाहिए और फिजिकली फिट रहने से ही मेंटल हेल्थ आगे बढ़ता है। अगर आप मेंटली हैप्पी हो तो फिजिकली भी आपको ज़्यादा काम करने के लिए अवसर मिलेगा। लेकिन एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमको मेंटली, फिजिकली तो है लेकिन मेंटली पॉजिटिव रहना चाहिए। Next question, Is by Shamal Debbarma. Good afternoon, Your Highness. I listened very carefully to your speech, Bubagra. You said if given a written promise to Greater Tipraland, then you will form alliance with any national parties. But nowadays, propaganda is being spread in your name that BJP has nego- has negotiated with Tipra Motha and there will be an alliance before the assembly. You are our guide, so think a little. ये क्वेश्चन है श्यामल देबबर्मा से। Shyamal, let me tell you one thing. I am not for sale and I am not going to compromise on my demand or my ideology. The question of us having alliance with BJP, if they do not agree to give us Greater Tipraland in writing, does not arise. I am very clear on that. People may say whatever they want to. Tipra Motha was built my, by me, and I will decide that Tipra Motha will not compromise on its true ideology. There's a, uh, there's a uh, uh, question by Misty Debbarma. Bubagra, what about jobs for ADC youth? Because it is 28 years, 25 years of left and 3 years of BJP. There is no post for ADC youth and big reason for financial problem for us to support. मैंने पहले से बोला है कि एडीसी को हमने हमेशा एक सौतेला बेटा जैसा ट्रीट किया है स्टेट गवर्नमेंट ने। सीपीएम ने एडीसी को सौतेला बेटा जैसा ट्रीट किया। इसके लिए एडीसी के एरिया में 68 परसेंट एरिया है, लेकिन फंड्स दो से तीन परसेंट ज़्यादा जाता था। आज नया सरकार आया है और नया सरकार में भी हमें बहुत टाइम लगता है कि पैसा रिलीज एकदम होता नहीं है, सौतेले बेटे जैसा हमें रखा गया है। I understand that and that is why we have decided to go to the government of India and say that give us a one-time constitutional settlement of a Greater Tipraland. जब तक हमें हमारे पास फुल पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक अधिकार हमारे हाथ में नहीं आएगा, तब तक हम लोग सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट से या सेंट्रल गवर्नमेंट से भीख ही मांग सकते हैं। ये जो मोर पावर का बात करते हैं, जब तक मोर पावर को आप डिफाइन नहीं करते हो, जब तक आप मुख से बोलते हो मोर पावर, लेकिन कागज से कुछ नहीं आता है, तब तक हमें नीचे रखने के लिए, दबाने के लिए और हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स को सप्रेस करने के लिए ही ये चीज किया जाता है।
Renton Tiprasa. Renton Tiprasa, we are living in general area near Jamthung, Kamalpur, which you visited a few months ago. Our village is Karma Ranga. But my view, my point is that we, the people of Karmaranga, want to convert our village into ADC area. We have written many proposals to many leaders, including MDC Animesh Debbarma, when he visited Mahadev Bazar few months ago. Till now, no response. We are almost 300 families in this village and kindly request you to look into this matter personally. Renton Debbarma. Renton, last assembly में विद्युत देबबर्मा ने ये मैटर को रेज किया था। ऑलमोस्ट 36 विलेजेस हैं जो एडीसी से बाहर है और वो ना कि म्यूनिसिपल में भी है, ना कि एडीसी में भी है। इस इशू को मैं पर्सनली जनवरी में टेकअप करता हूं और मैं कोशिश करूंगा जैसे भी करके हम आपको एडीसी विलेज के अंदर लाए। कोई भी तिपरासा गांव जो बाहर है एडीसी से, उसको वंचित नहीं होना चाहिए। Thank you, Renton Debbarma, for bringing up this issue. मैं इसको फॉलो अप करता हूं। Next question is from, I heard all government school in TTAADC will, will be in English medium. Uh, I want all uh, schools to be in English medium in the ADC areas and even in Tripura also. Because until we do not learn English, until we do not communicate in a language which the whole country is communicating in or the world is communicating in, we will never be able to get jobs, we will never be able to progress, we'll never be able to articulate our point of view. Uh, we do not have the funds right now, but whatever we are trying, we are trying our best. I am hopeful that if in 2023 Tipra Motha comes to power, the first thing we will do is use all the uh, power that we have to ensure that every school in ADC and even outside ADC has an English uh, language subject being taught and our students getting appropriate communication and skill levels which will be imparted through English. बहुत क्वेश्चंस है। Uh, एक last question, okay, from Jamatia. देखिए, Trithit Jamatia, regarding Patal Kanya के संग जो हुआ है अनफॉर्चुनेट था, लेकिन uh, मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूं कि मेरे दिल में किसी तिपरासा के खिलाफ कोई नफरत नहीं है और uh, मेरा एक ही सलाह है कि आप कभी भी अगर कोई मुझे धक्का देने से, गाली देने से अगर बुबागरा वैसे ही क्रोध से रिएक्ट करेगा, तो बुबागरा और दूसरे लीडर में बहुत फ़र्क हो जाएगा। बुबागरा दिल से सब तिपरासा को प्यार करता है और मैंने सबको बोला है कि अगर कोई मेरे साथ नहीं भी आना चाहे, तभी भी उनको सम्मान देकर रखना चाहिए, उनको जगह है, स्पेस। डेमोक्रेसी में सबको अपना बात रखने का अधिकार है। मैंने हमेशा thansa मांगा है और मैंने कभी भी किसी को धोखा नहीं दिया है। मेरा सिर्फ एक ही एडवाइस होगा कि आप एनआरसी चाहते हैं, मैं भी एनआरसी चाहता हूं, लेकिन मैं सीएए के खिलाफ हूं, क्योंकि अगर सीएए को आपने हटाया नहीं तो एनआरसी का मतलब कुछ नहीं रहेगा त्रिपुरा में। मेरा और एक पैरेलल लाइन है ग्रेटर तिपरालैंड का, क्योंकि मैं सुप्रीम कोर्ट में कब तक मैं इंतज़ार करूं, क्योंकि अगर 2026 में डीलिमिटेशन हुआ और उसके पहले सुप्रीम कोर्ट ने हमारे पक्ष में ऑर्डर नहीं दिया, तो हमारे तिपरासा लोग जो 90% थे आज, आज 30 है, बाद में और भी प्रॉब्लम में आएंगे। इसी के लिए मैं एक पैरेलल कॉन्वर्सेशन रख रहा हूँ। मेरा सिर्फ एक ही एडवाइस है, जो भी हुआ उस दिन गलत हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए था, वायलेंस कभी नहीं होना चाहिए। बहुत लोगों ने कुछ खुमलुंग को बोला कि खुमलुंग को हटा देंगे, ये हो जाएगा, ये। मैं सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि सब लोग आए, 3 दिन बाद लकी अली था, पापोन आया, पूरा इंडिया ने देखा कि 35,000 तिपरासा लोग ने एंजॉयमेंट किया। कल अगरतला के बहुत लोग आए, बंगालीज लोग आए, मणिपुरीज लोग आए, सबने एंजॉय किया और सबने देखा कि कहीं भी कुछ वायलेंस नहीं हुआ, कुछ झगड़ा नहीं हुआ। उससे हमारा छवि अच्छा बढ़ा, उससे वहाँ के लोकल लोगों को भी पैसा मिला, इकोनॉमी में भी मुनाफा हुआ। तो मैं सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूँ, 2022 एक नया साल है। मैं पॉलिटिकल लीडर्स को, जो मेरे संग नहीं है, जो मुझसे नाराज़ है, मैं आपको अभी भी प्यार करता हूँ, मैं आपको अभी भी सम्मान करता हूँ। सिर्फ अहंकार और ईगो को आप थोड़ा अलग रखिए। ईगो और अहंकार से हमारा नेशन कभी आगे नहीं बढ़ सकता है। मैं बुबागरा का रोल आदर करना चाहता हूँ। मैं आपसे कंपटीशन करने के लिए मेरा मन भी नहीं और मैं करना भी नहीं चाहता हूँ। मैं society को उठाना चाहता हूँ, मैं करप्शन को ख़त्म करना चाहता हूँ। और मैं जानता हूँ कि दो तीन जगह में करप्शन वापस मुझे दिखाई पड़ रहा है। आप हमको हेल्प कीजिए, क्योंकि मैं इस पब्लिक लाइफ में किसी से चोरी करने के लिए नहीं आया हूँ।
माफियाज्म करने नहीं आया हूँ। मैं त्रिपुरा का भला चाहता हूँ। तो बस यही मेरा मैसेज है त्रितीय जमतिया। अगर आप उनको कुछ बोलना चाहते हैं तो आप बोलिए कि महाराजा आज भी उनको प्यार करता है और उनके खिलाफ नहीं है। मेरा दिल बहुत बड़ा है, मैंने सबको माफ़ किया है और मैं सबके साथ प्यार से आगे बढ़ना चाहता हूँ। Last question is from, okay, Rakesh Debbarma. Rakesh Debbarma, yes, मैंने देखा है राहुल गांधी ने लेह लद्दाख के लिए एक सेपरेट स्टेटहुड का बात परसों ही उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में रखा। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि लेह लद्दाख, जिसका पॉपुलेशन हमारे त्रिपुरा से बहुत छोटा है, जिसका वो भी बाउंड्री एरिया में है, वहाँ के लोग भी एक टाइम मेजॉरिटी में थे, तब उनके लैंग्वेज, culture, सभ्यता खतरा में हुआ। आज अगर नेशनल पार्टी जैसे कि कांग्रेस लेह लद्दाख को यूनियन टेरिटरी या सेपरेट स्टेटहुड के बारे बात कर रही है, अगर आज राहुल गांधी कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट के बारे भी उस इशू में बात डिस्कशन उन्होंने किया है, तो ये बहुत अच्छा चीज़ है, क्योंकि त्रिपुरा का तो पॉपुलेशन लेह लद्दाख से पांच टाइम ज़्यादा है, एरिया भी है, और हमारा भी सिचुएशन वैसे के वैसे ही है कि हमारे भी लैंग्वेज, culture और आइडेंटिटी खतरे में है। तो अगर एक नेशनल पार्टी ने ये स्टेप लिया है, और ये मैंने न्यूज़पेपर में देखा है और मैंने उनका प्रेस स्टेटमेंट भी देखा है, तो आ, मैं वेलकम करता हूँ। मैं यही अपील कर सकता हूँ कि जब मेरे दिल्ली के यात्रा में, अभियान में शिवसेना के लोग आए थे, बीजेपी के लोग आए थे, कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर्स आए थे, आम आदमी के लीडर्स आए थे, तो अगर आप हमारे बारे सोचेंगे, हम लोग त्रिपुरा के हैं, हम लोग भी नॉर्थ ईस्ट के हैं, हमने भी बहुत देश के लिए सैक्रिफाइस किया है, हम भी देश को प्यार करते हैं। अगर आप हमारे लिए हमारा इशू को पार्लियामेंट में उठाएंगे तो the Tiprasa people and the people of Tripura will be very happy. Last question, मैं लास्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ, उसके बाद ये Anand Anghi Jamatia, I am not getting your question clearly. Bubagra, please provide English background, smart teacher to English medium school. I want school like DPS. We are trying our best, uh, Shipankal Debbarma, Ratanpur से मैं ट्राई कर रहा हूँ। फंड्स की कमी है लेकिन मैं ट्राई कर रहा हूँ।
I am from, अच्छा, this is from Your Highness, many locations foreigners are taking over within the TTADC. Uh, this is not, हम लोग के, we can only report, uh, Anand Angi Jamatia, we can only report illegal people coming and occupying our land to the police and to the DM. We do not have the power to take action as a TTADC because we do not have our own police. The day we have our own police or our own patrolling system, we can take action, because many times state government machinery does not react in time, and that is another very key area. But thank you for raising this issue. I understand and I appreciate your question. Last question, naam to Aristol Jamatia. I am from Raisabari village 8, no dike since childhood, no telecommunication, no Jio network, Airtel only 2-3 kilometers. Please, Narikal Bagan, never known behind the truth. Raisabari still thing. Uh, Aristol Jamatia, I will talk to Rajesh Tripura and, uh, मैं खुद, uh, इस एरिया में आने की कोशिश करूंगा in the month of, uh, uh, January और February. And whatever communication problem वहाँ में है, वहाँ का लोकल एमएलए भी है धनंजय त्रिपुरा, मैं उनसे भी बात करता हूँ and I will try to see मैं क्या कर सकता हूँ इसमें। लेकिन ये आपका जो क्वेश्चन है जेन्युइन है, हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन तभी भी हम कुछ कर सकते हैं, तो मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगा। मेरा दिल में आपको सबको हेल्प करने के लिए ही मैं यहाँ में आया हूँ, और अगर मेरे पास इतना पावर रहता तो मैं आपको एक बात दिल से बोल सकता हूँ कि I would help you every day of my life. I really want to help you all. As you can see, यहाँ में all my dogs are there also. ठीक है, so everyone, thank you for, uh, uh, thank you for, uh, coming. And ये लास्ट मीटिंग था हमारा ये साल का, और अब, uh, मैं आप सबको हैप्पी न्यू ईयर बोलना चाहता हूँ, और मैं आशा करता हूँ कि आने वाले साल में हम लोग पॉजिटिवली आगे बढ़ेंगे, नेगेटिविटी को छोड़ेंगे, और जो थर्ड वेव कोविड का आने वाला है उसको भी हम एक होकर पूरे लोग त्रिपुरा में, बंगाली हो, तिपरासा हो, हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, मुस्लिम्स हो, एक संग होकर हम लोग इसको लड़ेंगे। अगर हम एक दूसरे से ज़्यादा, हम एक दूसरे को प्यार करने लगेंगे, एक दूसरे को ज़्यादा समझने लगेंगे और हमारे जो पॉलिटिशियंस है उनका जो divide and rule policy है उसको हम समझ ठीक से लगेंगे, तो मुझे लगता है कि देश आगे बढ़ेगा। मुझे लगता है कि हमें ऐसा भी पॉलिटिशियंस को का भी दरकार है जो धंधे के लिए पॉलिटिक्स नहीं करता है, जो दिल से काम करता है। और हमें ड्रग्स से भी लड़ना है। मैं आप सबको बोल रहा हूँ कि इतना अच्छा शो रहा खुमुलुंग में, हम वैसी ही चीज़ दूसरी जगह में करना चाहते हैं। मैं टूरिज्म को बढ़ाना चाहता हूँ, मैं आप लोगों को एक अपॉर्चुनिटी देना चाहता हूँ जहाँ में हम लोग पॉलिटिक्स कम और डेवलपमेंट ज़्यादा करें। और इसके लिए सबसे पहले हमको शांति चाहिए और हमको ये पुराना रकम का पॉलिटिक्स जिसमें हम किसी को एक दूसरे से लड़ाकर, मिसिल कराकर, झगड़ा कराकर, किसी का पुतला जलाकर हम लोग ऐसा पॉलिटिक्स करेंगे तो नुकसान स्टेट का ही होगा, नुकसान हमारा फ्यूचर का होगा। I love all of you all. I wish everyone once again Merry Christmas and a Happy New Year. And more importantly, in 2022, I want Thansa. This Thansa is for all of us. And if we have Thansa, believe me, like Leh and Ladakh, like Karbi Anglong, like many parts of India, we can also unite and ask for a constitutional right within the Constitution of India and that of Greater Tipraland. Belaino Hambai, thank you. And one message to all my opponents in politics. Manik Babu, Happy New Year. आप इतने साल सीएम रहे हैं, आपने उस दिन मेरे खिलाफ कुछ कहा, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मैं आपको इज्जत करता हूँ। Happy New Year Manik Babu. हमारे मुख्यमंत्री जी, आप स्टेट के मुख्यमंत्री हैं, आप कहते हैं कि श्रेष्ठ त्रिपुरा है आपको चाहिए, तो प्लीज़, बहुत लोग जो ड्रग्स का बिजनेस कर रहे हैं, बहुत लोग जो ड्रग्स में आज व्यापार चल रहा है, बहुत लोग उनको गवर्नमेंट भी प्रोटेक्शन करता है, आप उनके खिलाफ ज़ोर से आप कार्रवाई कीजिए। हम विपक्ष में हैं, तभी भी हम आपको पूरा समर्थन करेंगे, लेकिन ये जो नशा मुक्त त्रिपुरा जब तक ख़त्म नहीं होगा, जब तक बांग्लादेश से वो ड्रग्स त्रिपुरा नहीं आएगा और उनको पॉलिटिकल प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा, आप उसके खिलाफ जाइए, हम हैं। मैं जितेंद्र चौधरी को belaino hambai बोलना चाहता हूँ। आपने मुझसे दिल्ली में बात की, मैं जानता हूँ कि अगर आपको त्रिपुरा के बारे में कुछ करना है तो मेरे संग बैठकर ही हमको कुछ आगे बढ़ना पड़ेगा। To Mevar, to NC Debbarma, to everyone, to Patal Kanya, a happy new year. I love all of you all. I have only respect. Let's make 2022 a positive year and not a negative year. Belaino hambai.